नमस्कार, ReportersLive देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं बबीता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए रोजगार मेला में हिस्सा लिया, जिसमें उन्होंने 71,056 नियुक्ति पत्र भी बांटे। तो साथ ही दिल्ली हाईकोर्ट ने श्रद्धा मर्डर केस की जांच सीबीआई से कराने वाली याचिका खारिज कर दी है। तो वहीं सोनाली फोगाट मामले में सीबीआई ने दाखिल की है चार्जशीट। तो उधर पश्चिम बंगाल में डेंगू के मुद्दे पर विधानसभा में बवाल होने का नाम हटने का नाम नहीं ले रहा है। तो वहीं आज इन्हीं तमाम बड़ी खबरों पे हम बात करेंगे। तो ग्राउंड जीरो से हमारे तमाम सहयोगी आपको पल पल की और हर खबर की अपडेट देंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की बड़ी खबर से। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए रोजगार मेला में हिस्सा लिया, जिसमें उन्होंने 71,056 नियुक्ति पत्र बांटे। तो इस खबर पर ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी नितिन चौधरी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज रोजगार मेले में जो है वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए आज अपना हिस्सा लिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सबसे पहले बात जो है युवाओं को रोजगार की बात की है कि जिस तरीके से सरकारी पदों पर लेकर जो अभी पद खाली पड़े हैं तो उसको देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज रोजगार के लिए यहाँ पर लोगों की जो बात है यहाँ पर की है। वहीं बता दें आपको जिस तरीके से प्रधानमंत्री मोदी आज वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए रोजगार मेले को लेकर जो आज वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए जुड़े थे तो उन्होंने सबसे पहले यही कहा कि जो सरकारी पदों पर अभी भर्तियां जो खाली पड़ी हैं, सरकारी पद जो खाली पड़े हैं उनको जो है पूरी तरीके से भरा जाए। और उसको देखते हुए उन्होंने साफ साफ ये भी दिशा निर्देश दिए कि जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी जो है अपना कार्य कर रही है, चाहे केंद्र की बात की जाए चाहे स्टेट की जो बात है वहाँ पर की जाए, तो उसको देखते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज सभी को जो है जल्दी से जल्दी जो सरकारी पद खाली पड़े हुए हैं उनको जो भरने की बात कही है। वहीं साथ ही रोजगार देने की भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बात कही है। तो इसमें एक कहते हुए कहा है कि जिस तरीके से युवाओं को रोजगार नहीं मिलने वाली जो बात थी कि इनको रोजगार देना चाहिए, तो उस रोजगार को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए अपनी जो संबोधन है उसमें कहा। संबोधन में सबसे पहले उन्होंने रोजगार की बात की है कि जिस तरह जो सरकारी पद खाली पड़े हों और तमाम जो लोग युवाओं को जो रोजगार नहीं मिल रहा था उस रोजगार की भी यहाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बात की है। कैमरामैन निकांत के साथ मैं नितिन चौधरी, Indiavoice. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज।
तो वहीं श्रद्धा मर्डर केस की जांच सीबीआई को सौंपे जाने से ये जो वाली याचिका है उसको मंगलवार को दिल्ली हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया है। तो कोर्ट ने कहा कि हमें एक भी ऐसा कारण नहीं दिख रहा जिसके आधार पर इस याचिका पर सुनवाई की जाए। तो इसी खबर पर ज्यादा जानकारी दे रही हैं हमारी सहयोगी आकांक्षा त्रिपाठी।
बहुचर्चित श्रद्धा मर्डर केस में लगातार हर दिन एक नया एंगल सामने आ रहा है। आफ्ताब से कई दिनों से पुलिस पूछताछ कर रही है और पुलिस आफ्ताब को कभी गुमराह कर रहा है, कभी ये कबूल रहा है कि हाँ उसी ने श्रद्धा का मर्डर किया। लगातार पुलिस इस गुत्थी को सुलझाने में लगी हुई है और वहीं इसी बीच एक धड़ा ये भी कह रहा है, एक ग्रुप है वो ये भी कह रहा है कि इस मामले की जांच सीबीआई से कराई जाए। और इसके बाद याचिका भी इसको लेकर कोर्ट में दाखिल की गई थी और उसी याचिका पर सुनवाई करते हुए कोर्ट का कहना है कि इस पर सीबीआई जांच नहीं करेगी, दिल्ली पुलिस ही इस मामले की जांच करेगी। पुलिस का जिस तरीके से लोगों ने इस पर याचिका दायर की थी उस याचिका को कोर्ट ने खारिज कर दिया है और कोर्ट का कहना है कि दिल्ली पुलिस इस मामले की जांच करेगी। वहीं दिल्ली पुलिस की अगर बात करें तो दिल्ली पुलिस का कहना है कि बस पब्लिसिटी के लिए ये जो याचिका है दाखिल की गई थी और पुलिस ने 80% इस केस को सुलझा लिया है और लगातार पुलिस इस मामले की जांच कर रही है। पुलिस का कहना है कि जल्द ही इस मामले को सुलझा लिया जाएगा। आपको ये भी जानकारी दे दें कि 4 दिन का और समय अब दिल्ली पुलिस को दे दिया गया है। 4 दिन की और रिमांड अब आफ्ताब की दिल्ली पुलिस के पास रहेगी। ऐसे में पुलिस 4 दिन तक उससे पूछताछ करेगी और मामले को सुलझाने का प्रयास पुलिस की तरफ से किया जाएगा। इस मामले में लगातार नए नए एंगल सामने आ रहे हैं और आपको ये भी जानकारी दे दें कि दिल्ली पुलिस के सूत्रों के अनुसार ये भी कहा जा रहा है कि आफ्ताब पुलिस को लगातार भटकाने की कोशिश कर रहा है, अपने बयानों को बदल रहा है। कभी आफ्ताब कोई बयान देता है, कभी आफ्ताब कोई बयान देता है। वो लगातार पुलिस को गुमराह करने की भी कोशिश कर रहा है। हालांकि जिस तरीके से केस की जांच चल रही है, दिल्ली पुलिस का यही कहना है कि 80% तक की जांच जो है पूरी कर ली गई है, लेकिन कब तक ये मामला साफ होगा इसका अब हर किसी को इंतजार है। इस मामले ने कई लोगों को कई तरह के सवालों के घेरे में खड़ा कर रखा है, लेकिन पुलिस लगातार जांच कर रही है और अब देखने वाली बात होगी कि आखिर केस कब सॉल्व होगा। मेरे साथ निकांत गुप्ता के साथ मैं आकांक्षा त्रिपाठी, नोएडा।
तो वहीं टिकटॉक स्टार और बीजेपी नेता सोनाली फोगाट की हत्या के मामले में सीबीआई ने गोवा की कोर्ट में सोमवार को चार्जशीट दाखिल की है। तो इस खबर पर ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी नितिन चौधरी।
टिकटॉक स्टार और बीजेपी नेता सोनाली फोगाट की हत्या के मामले में आज सीबीआई कोर्ट ने जो है गोवा में चार्जशीट दायर किया। तो वहाँ चार्जशीट के दायर करने के बाद सीबीआई ने पूरी तरीके से इसकी जो चार्जशीट आज जारी की थी तो गोवा के कोर्ट में, तो उन्होंने साफ साफ जो उनके जो आरोप लगते आए थे, उनके जो पर्सनल असिस्टेंट है सुधीर सेगावन पर लगते हुए आए थे, उनकी जो चैट पकड़ी गई थी कि जिस तरीके से इसमें बताया गया कि उनको जो ड्रग्स देने की बात की गई थी, क्योंकि आखिरकार इसमें जो दो लोग थे, दो लोगों को जो ड्रग्स देने की बात यहाँ पर कही जा रही कि आखिरकार इनमें जो सोनाली फोगाट को जबरदस्ती यहाँ पर ड्रग्स दिया जाता था, लेकिन उसमें पूरी तरीके से आज जब चार्जशीट सीबीआई कोर्ट ने जो है गोवा कोर्ट में जो है दायर किया, तो उसको देखते हुए आज पूरे पूरे मामले की छानबीन करने में जो है पुलिस लगी हुई है। पुलिस का कहना है कि जल्दी से जल्दी इसके जो कातिल है सोनाली फोगाट के, तो उनको जो जल्दी से जल्दी गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अभी पुलिस पूरे मामले में जांच पड़ताल कर रही है। तो चाहे आपको बताएं पूरी तरह इसमें सोनाली फोगाट की जो हत्या हुई थी उसको उनके जो पर्सनल असिस्टेंट है सुधीर पर सबसे ज़्यादा जो शक है यहाँ पर जताया जा रहा है, क्योंकि आखिरकार पूरी उनके दिन रात उनके साथ रहता था और उनसे जो है बातचीत की जाती थी। तो आज उसके जो फ़ोन की कॉल से रिकॉर्ड और उनकी जो चैट है उन पर जो बात बताई गई कि उस पर जो चार्जशीट दाखिल करते हुए सीबीआई कोर्ट में बताया कि जिस तरीके से सोनाली फोगाट के जो पर्सनल असिस्टेंट है सुधीर कुमार, तो उनकी जो चैट निकली है, पर्सनल चैट यहाँ पर निकली थी, मोबाइल से व्हाट्सएप द्वारा बातचीत की जाती थी कि आखिरकार इसमें जो बात है वो सोनाली फोगाट के लिए यहाँ पर बताया जाता है कि ज़बरदस्ती उनको ड्रग्स दिया जाता था। लेकिन अभी पुलिस पूरे मामले की जाँच पड़ताल में लगी हुई है। तो जाँच पड़ताल जैसे ही पूरी होती है तो जल्दी से जल्दी जो कातिल है उनको सजा दी जाएगी। कैमरामैन निकांत के साथ मैं नितिन चौधरी, Indiavoice.
तो वहीं पश्चिम बंगाल विधानसभा में मंगलवार को डेंगू को लेकर हंगामा मच गया। तो बीजेपी के विधायकों ने स्थगन प्रस्ताव पेश किया, लेकिन अध्यक्ष ने उसे खारिज कर दिया। तो इसी के विरोध में बीजेपी ने विधायकों ने वॉकआउट कर लिया। तो इस खबर पर ज्यादा जानकारी दे रही हैं हमारी सहयोगी पूजा झा।
पश्चिम बंगाल विधानसभा में आज फिर डेंगू का मुद्दा उठा। प्रदेश में डेंगू के बढ़ते मामले को लेकर बीजेपी ने सदन में स्थगन प्रस्ताव पेश किया, लेकिन विधानसभा अध्यक्ष बमन बनर्जी ने इस पर बहस कराने से इनकार कर दिया, जिसके बाद बीजेपी विधायकों ने विधानसभा कक्ष के अंदर नारेबाजी की, विरोध प्रदर्शन किया और साथ ही प्रदेश के मुख्यमंत्री और सह स्वास्थ्य मंत्री ममता बनर्जी से डेंगू के बढ़ते मामलों को लेकर बयान जारी करने की मांग की। इसके बाद बीजेपी विधायकों ने सदन से वॉकआउट कर दिया और सदन के बाहर गेट पर एक दूसरे को मच्छरदानी बांटकर और मच्छरदानी लगाकर डेंगू के बढ़ते मामलों को लेकर विरोध प्रदर्शन किया। बीजेपी विधायकों ने और प्रदेश सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। वहीं प्रदेश राज्य स्वास्थ्य मंत्री चंद्रमा भट्टाचार्य ने बीजेपी के ये जो विरोध प्रदर्शन है उसको नाटक करार दिया, कहा कि बेफिजूल में है, बीजेपी बेफिजूल में मुद्दा बना रही है डेंगू को लेकर, जबकि प्रदेश सरकार के जो इंतजाम है वो पूरे हैं। वहीं पश्चिम बंगाल में डेंगू के बढ़ते मामलों की बात करें तो रोजाना मामले घट और बढ़ रहे हैं और 24 घंटे की ही बात करें, पिछले 24 घंटे में डेंगू के 416 नए मरीजों की पुष्टि हुई है। और सबसे बड़ी बात यह है कि डेंगू के प्रदेश में एक ही दिन में करीब 6443 जो नमूने हैं वो जांच के लिए भेजे गए थे, जिसमें 416 नए मरीजों की पुष्टि हुई है। वहीं प्रदेश सरकार और स्वास्थ्य विभाग लगातार दावा कर रही है कि प्रदेश में डेंगू को लेकर जो स्थिति है वो कंट्रोल में है और दिसंबर माह के पहले हफ्ते तक डेंगू के प्रकोप पर भी पूरी तरीके से काबू पाया जाएगा। और स्वास्थ्य विभाग ने अस्पतालों में व्यापक इंतजाम किए हैं, मरीजों के उपचार के लिए सभी तरह की व्यवस्थाएं की गई हैं ताकि मरीजों को कोई दिक्कत ना हो। वहीं बीजेपी लगातार प्रदेश सरकार के जो दावे हैं और उन पर सवाल उठा रही है। निकांत गुप्ता के साथ मैं पूजा झा।
तो वहीं इटावा में स्वर्गीय नेताजी मुलायम सिंह यादव की जयंती मंगलवार को मनाई गई, जहां इस मौके पर कार्यक्रम में परिवार के सभी लोग शामिल हुए। तो इसी खबर पर ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी दिनेश शाक्य।
गरीबों, दलितों और मजलूमों के नेता कहे जाने वाले नेताजी मुलायम सिंह यादव की जयंती आज पूरे प्रदेश में मनाई जा रही है। समाजवादी पार्टी नेताजी की जयंती को धरती पुत्र दिवस के रूप में मना रही है। सबसे बड़ा आयोजन नेताजी के गांव, नेताजी की जन्मभूमि, नेताजी की कर्मभूमि सैफई में हो रहा है। यहाँ आप साफ देख सकते हैं, सैफई महोत्सव पंडाल में यह आयोजन हुआ है, जिसमें नेताजी अमर रहे धरती पुत्र दिवस 22 नवंबर एक पोस्टर लगा करके रखा गया जिस पर नेताजी के जीवन से जुड़े हुए तमाम छोटे बड़े जो संस्मरण हैं उनकी तस्वीरें यहाँ पर लगाई गई हैं। हालांकि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव, शिवपाल सिंह यादव, प्रोफेसर रामगोपाल यादव यहाँ से अब जा चुके हैं, कार्यक्रम ख़त्म हो चुका है। लेकिन यहाँ जो बातें कही गई हैं, जो बातें रखी गई हैं, ऐसा बोला गया है कि नेताजी मुलायम सिंह यादव के जो विचार थे, जो उनके संस्मरण थे, जो नेताजी की इच्छा थी, जो नेताजी के अधूरे काम थे, उन सब कामों को हम आपको पूरा करना है। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष समेत तमाम जो लोग यहाँ आए उन्होंने नेताजी के चित्र पर पुष्पांजलि अर्पित की और उससे पहले सभी के सभी लोग नेताजी के समाधि स्थल तक पहुँचे हैं, जहाँ पर नेताजी को पुष्प अर्पित किया, नेताजी को नमन किया, नेताजी के चित्र पर माल्यार्पण किया है। यहाँ तमाम ढेर सारे लोग इस पंडाल में जमा हुए थे जो इटावा, मैनपुरी, एटा, फिरोजाबाद से यहाँ पहुँचे हुए थे। तो इस तरीके का ये आयोजन रहा नेताजी की जयंती का। हालांकि इसी वक्त मैनपुरी संसदीय सीट का चुनाव भी नेताजी के निधन के बाद हो रहा है। नेताजी की बहू डिम्पल यादव मैनपुरी संसदीय सीट के चुनाव में उतरी हुई हैं। हालांकि इस जगह पर कोई राजनीतिक चर्चा नहीं की गई है, लेकिन जो लोग समाधि स्थल तक पहुंचे हुए थे उन्होंने ज़रूर ये बातें कही हैं कि यह मैनपुरी संसदीय सीट नेताजी की परंपरागत सीट है। नेताजी की बहू चुनाव मैदान में उनकी उत्तराधिकारी के रूप में उतरी हुई है और इस वक्त जो लोग वोट करेंगे 5 दिसंबर को, तो वो लोग हर हाल में नेताजी को श्रद्धांजलि के तौर पर वोट करेंगे और नेताजी की बहू डिम्पल यादव सदन में नेताजी की तरह पहुंच करके समाजवादी पार्टी का परचम लहराएंगी। तो इस तरीके की बातें नेताजी के निधन के बाद उनकी जयंती पर धरती पुत्र दिवस के रूप में यहाँ पर हुई हैं। तो ऐसा कहा जा सकता है कि अब यहाँ से सीख लेकर के लोग जाएंगे, समाजवादी पार्टी के और नेताजी के विचारों को आगे बढ़ाएंगे और उनके जो अधूरे काम हैं उनको हर हाल में पूरा करेंगे। कैमरामैन रजत सिंह के साथ दिनेश शाक्य, Indiavoice, इटावा।
तो वहीं उत्तराखंड सरकार और उत्तराखंड शासन का मंगलवार से 3 दिवसीय चिंतन शिविर मसूरी के लाल बहादुर शास्त्री प्रशासनिक अकादमी में शुरू हो रहा है। तो इस खबर पर ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी अभय कैंतुरा।
सशक्त उत्तराखंड की थीम पर अब सरकार और शासन के बीच का चिंतन शिविर मसूरी में होने जा रहा है। आज से शुरू हुए इस 3 दिवसीय शिविर का शुभारंभ मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने किया।
विभिन्न सत्रों में कह सकते हैं कि शासन के अधिकारी, सरकार के मंत्री इस बात पर चिंतन करेंगे कि उत्तराखंड का विकास कैसे किया जाए, कैसे 2025 में उत्तराखंड राज्य को सशक्त राज्यों और उत्कृष्ट राज्यों की श्रेणी में शुमार किया जाए, क्योंकि उत्तराखंड अब आगामी भविष्य की नींव को और मजबूत करना चाहता है। ऐसे में सरकार चाहती है कि इस चिंतन शिविर से जो मंथन यहाँ पर निकलेगा, जो अमृत यहाँ पर निकलेगा, वो राज्य के विकास के फलीभूत हो सके, राज्य में विकास की जो रफ्तार है वो तेज हो सके, जनता को उस विकास का लाभ यहाँ पर मिल सके। भविष्य के लिए कौन सी योजनाएं राज्य के लिए जरूरी है, उन योजनाओं पर भी चिंतन यहाँ पर किया जाएगा। ये कहा जा सकता है कि धामी सरकार अब उत्तराखंड के भविष्य को लेकर, उस भविष्य को उज्जवल बनाने को लेकर चिंतित नजर आ रही है और यही वजह है कि इस चिंतन शिविर का आयोजन यहाँ पर किया गया है। कैमरामैन हसुनियाल साथ अभय कैंतुरा, Indiavoice, देहरादून।
तो वहीं कानपुर में निजी नर्सिंग होम के कैंप में इलाज के लिए आए 5 लोगों की आंख की रोशनी चली गई। तो वहीं पीड़िता ने सीएमओ ने पीड़ित नर्सिंग होम की शिकायत कर दी है। तो इस खबर पर ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी मोहम्मद असलम।
कानपुर के एक निजी हॉस्पिटल की बड़ी लापरवाही सामने आई है। आपको बता दें कि हॉस्पिटल में आंखों का इलाज कराने आए 5 लोगों की आंखों की रोशनी चली गई, जिसके बाद पूरे स्वास्थ्य महकमे में हड़कंप मचा हुआ है। आपको बता दें कि बीते कुछ दिनों पहले बिल्हौर में एक कैंप लगा था, जहां पर इन लोगों के नाम नोट किए गए थे, जिसके बाद यहां बर्रा स्थित जो आराध्या आई हॉस्पिटल है वहां पर इनको भेजा गया था जांच के लिए, उनके इलाज के लिए, उनके ऑपरेशन के लिए, जिसके बाद यहाँ पर उनका इलाज होता है और उनकी आंखों की रोशनी चली जाती है। हम आपको बता दें कि यही वो हॉस्पिटल है, आप देख सकते हैं कि आराध्या हॉस्पिटल है ये, जहां पर आपको बता दें कि ये लोग इलाज कराने आए थे। 15 से 20 लोग थे जो कि इलाज कराने आए थे आंखों का, और जिसके बाद बताया जा रहा है कि उनकी इस तकरीबन 5 से 6 लोगों की आंखों की रोशनी चली गई है। इस पूरे मामले पर जब सीएमओ का कहना है कि इस मामले की जानकारी हुई है और कुछ लोग शिकायत करने भी आए थे, जिसके बाद वहां पर उन्होंने एक टीम का गठन कर दिया है जो कि इस पूरे मामले की जांच कर रही है। जांच के बाद जो रिपोर्ट सौंपी जाएगी उसके आधार पर कार्रवाई की जाएगी। कैमरा पर्सन चंद्रा के साथ मोहम्मद असलम, Indiavoice.
तो वहीं सीतापुर में पुलिस ने एक दिल दहला देने वाली हत्या का खुलासा कर दिया है। दरअसल रामपुर कला थाना क्षेत्र में 8 नवंबर को पुलिस को एक खेत में महिला की लाश मिली थी, जिसका सर, एक पैर और एक हाथ गायब था। इस खौफनाक खबर पर विस्तार से बता रहे हैं हमारे सहयोगी मोहित मिश्रा।
ही निकला अपनी पत्नी का कातिल। आपको बता दें कि बीते 8 नवंबर को जो है एक महिला का शव बोरे में बंद मिला था। रामपुर कला थाना क्षेत्र में जो है एक खेत में महिला का शव बोरे में बंद मिला था और जिसके अंग भी इधर जो है विक्षिप्त थे। आपको बता दें कि जो है पूरा मामला रामपुर कला थाना क्षेत्र के है, जहां पुलिस ने जो है इस घटना को एक चैलेंज के रूप में स्वीकार किया और पूरी पुलिस टीम साथ में स्वाट टीम भी जो है इस घटना को खुलासे करने में लग गई। आपको बता दें कि कड़ी मेहनत और मशक्कत के बाद जो है सीतापुर कप्तान के निर्देशन में जो है पुलिस टीम ने मेहनत की और जो पुलिस उसके जो है नेहा और ज्योति के रूप में जो पहचान हुई थी, पुलिस ने इन नामों पर जो है खोजबीन की और उसके पति को गिरफ्तार कर लिया। जब पुलिस ने कड़ाई से उसके पति से पूछताछ की तो उसके पति ने बताया कि जो है वो जो मेरी पत्नी है वो नशे की गोलियों की आदी हो गई थी और वो गोलियां जो उसे दे देता था वो उन्हीं के साथ वहीं चली जाती थी, जिसको लेकर पति में काफ़ी नाराज़गी थी। उसके बाद उसके पति ने उस महिला को जो है वहाँ से लेके आया और पहले उस जो साड़ी वो पहने हुई थी उसी से उसकी गर्दन को से उसका दबाकर उसका गला घोट देता है और शव की शिनाख्त को छुपाने के लिए उसके शरीर के कई टुकड़े भी कर देता है और जिसमें पैर और जो उसका गर्दन थी उसको गायब भी कर देता है। जिसको लेकर पुलिस के सामने एक बड़ा सवाल खड़ा था कि इस जो है केस की गुत्थी को कैसे सुलझाया जाए, जिसको लेकर सीतापुर कप्तान जो है उन्होंने अपनी पुलिस टीम को और साथ में स्वाट टीम को लगाया और गहन छानबीन के बाद आज उसका खुलासा कर दिया। आपको बता दें, सीतापुर पुलिस अधीक्षक ने यह भी बताया कि जिस टीम ने खुलासा किया है उसको 25,000 का इनाम भी दिया गया है। Mohit Mishra, India voice, Sitapur.
तो वहीं देहरादून में आगामी 26 नवंबर को किसानों की महापंचायत होने जा रही है, जिसमें किसानों के मुद्दे पर किसान यूनियन विचार विमर्श भी करने वाला है। तो इसी खबर पर ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी अभय कैंतुरा।
उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में आगामी 26 नवंबर को एक किसानों की महापंचायत होने जा रही है। इस महापंचायत का सीधा उद्देश्य यही कि किसानों से जुड़े हितों पर सरकार को अब काम करना चाहिए। किसानों की मांग है कि जो गन्ना किसानों का बकाया, उस बकाया भुगतान की राशि को जल्द से जल्द यहाँ पर जारी कर दिया जाए। जो गन्ने का मूल्य है उसे 450 कुंटल प्रति रखा जाए। इसके अलावा किसानों को पेंशन देने का काम सरकार की तरफ से किया जाए, क्योंकि किसान जिस प्रकार से आजीविका को लेकर काम कर रहे हैं, अपने राशन को भरने का काम कर रहे हैं, तो ऐसे में किसानों के अनदेखी किसी भी कीमत पर अब किसान नेता नहीं होने देंगे। किसान पंचायत की तरफ से सीधे तौर पर कहें तो जो किसान यूनियन है तोमर, उनकी तरफ से महापंचायत रखी गई है। ऐसे में देहरादून में 26 नवंबर को हजारों किसान यहां पर जुटेंगे, अपनी बात रखेंगे ताकि सरकारें उनके हितों पर काम कर सके। ये कह सकते हैं कि प्रशासन के लिए बड़ी चुनौती है, सरकार के लिए बड़ी चुनौती है, क्योंकि अब तक जय जवान जय किसान का जो नारा दिया जाता था उस पर किसानों के हित की बात नहीं हो पाती थी। लेकिन अब किसानों ने अपनी आवाज़ उठानी शुरू कर दी है और 26 नवंबर को देहरादून में महापंचायत के जरिए अपनी आवाज़ को और बुलंद करेंगे। कैमरामैन नसुन्ना साथ अभय कैंतुरा, Indiavoice, देहरादून।
तो वहीं झारखंड में अवैध माइनिंग के साथ साथ मनी लॉन्ड्रिंग मामले में जांच कर रही ईडी ने अपनी कार्रवाई जारी रखी है। तो इसी बीच बीजेपी कोटे से गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे का ट्वीट भी बार बार राज्य की राजनीति में सरगर्मियां बढ़ा रहा है। तो अब निशिकांत ने एक बार फिर से ट्वीट किया है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि आंधी के साथ तूफान। तो वहीं इस ट्वीट के साथ राजनीतिक हलचल भी बढ़ गई है और उसे ही बता रहे हैं हमारे सहयोगी राकेश कुमार।
झारखंड में जांच एजेंसियां जिस तरीके से काम कर रही हैं उसके बाद से कई चीज़ों का जिक्र किया जा रहा है और साफ तौर पे कहा जा सकता है कि जिस तरीके से जांच एजेंसियां काम कर रही हैं उसके साथ साथ निशिकांत दुबे जो सांसद है राज्य में, उनकी तरफ से जो ट्वीट किए जाते हैं उसके बाद से राजनीतिक उथापथल देखने को मिलती है। और साफ तौर पर कहा जा सकता है कि राज्य के हालात जिस तरीके से हैं उसमें अभी भी इस ट्वीट के बाद से तमाम लोगों के बीच चर्चा का विषय बना हुआ है कि अब आगे क्या होना है। हालांकि निशिकांत दुबे का ट्वीट कोई पहला नहीं है, इसके पहले कई बार वो इस तरह के ट्वीट किए हैं जिसके बाद से राजनीतिक हलचल भी तेज होती नजर आ रही है और उन पर निशाना भी साधा जाता रहा है। लेकिन जिस तरीके से राज्य सरकार काम कर रही है और जिस तरीके से जांच एजेंसियां अपनी कार्रवाई कर रही हैं उसके बाद से इस तरह के ट्वीट के कई मायने भी निकाले जा रहे हैं और साफ तौर पर लगता है कि कहीं ना कहीं आने वाले दिनों में जिस तरीके से कोई संकेत दिखाई पड़ते हैं कि कई चीज़ों की जाँच हो सकती है और जाँच एजेंसियाँ अपनी कार्रवाई कर सकती है, इन सारी चीज़ों को लेकर मंथन भी चल रहा है। अब देखना है कि इस ट्वीट के बाद से राज्य में किस तरीके के हालात बन पाते हैं और जाँच एजेंसियाँ किस तरीके से आगे की कार्रवाई कर पाती हैं, क्योंकि आम लोगों की उम्मीदें हैं शायद कि इस तरह के ट्वीट के बाद से जांच एजेंसियां फिर से एक बार सत्ताधारी दल के बड़े नेताओं पर कार्रवाई कर सकती है। सहयोगी पिंटू के साथ राकेश कुमार, Indiavoice, रांची।
तो वहीं भानु प्रतापपुर उपचुनाव में बीजेपी प्रत्याशी ब्रह्मानंद नेताम के ऊपर लगे बलात्कार के मामले को बीजेपी कांग्रेस का बड़ा षड्यंत्र बताया जा रहा है। तो उसको लेकर मुख्यमंत्री बघेल बीजेपी के ऊपर जमकर बरसे हैं। तो इस खबर पर ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी मनोज शुक्ला।
छत्तीसगढ़ के भानु प्रताप चुनाव को लेकर बीजेपी प्रत्याशी पर कांग्रेस ने बलात्कार का आरोप लगाते हुए गंभीर आरोप लगाए हैं। वहीं बीजेपी ने पलटवार करते हुए मामले को राजनीतिक प्रेरित करार दिया, जिसे लेकर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने बीजेपी पर तीखे सवाल पूछे हैं। बीजेपी से उन्होंने पूछा है कि झारखंड में 2019 में बीजेपी की सरकार थी, षड्यंत्र की बात कहां से आती है? जब रघुबर दास मुख्यमंत्री थे, रघुबर दास और डॉक्टर रमन सिंह के अच्छे रिश्ते थे, तो फिर यह षड्यंत्र की बात कहां से आती है? इतना ही नहीं, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने बीजेपी पे सीधे हमला बोलते हुए कहा कि बीजेपी बताए कि बलात्कारियों को टिकट देने के साथ साथ बलात्कारियों के समर्थन में क्यों खड़ी हुई।
सेकुलर का मतलब कुछ समझते नहीं हो। सेकुलर का मतलब ये है कि हम अपने धर्म को माने, अपने धर्म में गर्व करें, दूसरे धर्म को सम्मान करें। और कोई ऐसा धर्म नहीं दुनिया का जो नफरत की बात करे। जो नफरत की बात करते हैं वो धर्म को किसी से समझते नहीं। और ये नफरत फैला के ये देश में सत्ता हासिल कर लिए, लेकिन इसी नफरत के आधार पर वो फिर से सत्ता हासिल करना चाहते हैं। तो नफरत से नहीं, हमारे ऋषि मुनियों ने देश में कितने ऋषि मुनि हुए हैं और सबने प्रेम की बात कही है, भाईचारा की बात कही है, सौहार्दता की बात कही है। चाहे बुद्ध हो, चाहे गुरु नानक देव हो, कबीर हो, कौन ऐसे हैं जो संत हैं जी बोले वो जो हिंसा की बात करें, हिंसा की बात ये कर रहे हैं।
तो वहीं संभल के चंदोसी कोतवाली क्षेत्र में पुलिस ने 2 दिन पहले पड़ोसी के घर में मिले युवक के शव का खुलासा कर दिया है, जिसमें अवैध संबंध के चलते युवक की पीट पीट कर हत्या कर दी गई थी। तो इसी खबर पर ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी सतीश सिंह।
हम आपको बताते चले, पूरा मामला जनपद संभल के चंदोसी कोतवाली क्षेत्र के सिगरी गेट की घटना को हम बताने जा रहे हैं। यहाँ पर 2 दिन पूर्व हुई दानिश की हत्या का आज पुलिस ने खुलासा कर दिया गया है। दानिश ने की हत्या किस कारण हुई थी कि परवेज की भाभी के साथ अवैध संबंध बताए जा रहे हैं। दानिश 4 साल से उसके संपर्क में था और उसके परिवार वालों को दूध देने जाता था, उसी बहाने उसकी जो परवेज है उसकी भाभी से मिला करता था और इस तरीका से 4 साल से संबंध थे तो उसके परिवार वालों को पता चल गया था। इसी के कारण उसके परिवार वालों ने परवेज की भाभी के लिए और दानिश के लिए कई बार समझाया, पर लेकिन दानिश के समझ में नहीं आया। इसी को लेकर के 2 दिन पूर्व गया, सुबह 5 बजे परवेज गया के घर पर गया था दानिश, और जो है सुबह सुबह उसकी भाभी के कमरे में आपत्तिजनक मिला तो उसके देवर परवेज और एक भांजे ने उसकी पीट पीट कर हत्या कर दी गई, जिसकी लेकर 112 नंबर के लिए उन्होंने पुलिस को सूचना दी गई और उसे अस्पताल लेकर गए। अस्पताल में जब उसे डॉक्टर ने मृत्यु घोषित कर दिया गया, लेकिन जब परवेज की जो भाभी है वो घर से फरार बताई जा रही है और 2 आरोपियों के लिए पुलिस ने गिरफ्तार करके आगे की कार्रवाई करके उन्हें जो पूछताछ में पता चला तो उन्होंने बताया कि एक डंडे से और एक हथौड़े से उसके सर पर वार किया गया था। जिस तरीके से उसके सर पर वार किया गया था तो वो जीने में जाकर गिरा था और जीने में गिरने के बाद में उसकी जो दानिश की हत्या हो गई थी। पर दानिश के घर वालों को इस बात का पता होने के बाद में दानिश के घर वालों ने कुछ भी नहीं बताया था। उनका कहना था कि इनके परिवार वालों ने ही हत्या की गई है और उसके अलावा जो अवैध संबंध थे वो 4 साल से चले आ रहे थे। 4 साल के संबंधों को देखते हुए जिस तरीके से दानिश की हत्या हुई है, पुलिस ने बहुत बड़ा खुलासा करा है। मेरे सहयोगी प्राण के साथ मैं Satish Singh, Indiavoice news, Sambhal.
तो वहीं यूपी के बलिया से एक वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है, जहां पुलिस ने अवैध कच्ची शराब से भरे ड्रम के साथ साथ अवैध कच्ची शराब बनाने वाले उपकरण, भट्टी और लहन को भी नष्ट कर दिया है। तो इस खबर पर ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी करुणेश पांडे।
कि लाख प्रयास के बावजूद मनियर थाना क्षेत्र के घाघरा नदी के किनारे जो बिहार का बॉर्डर लगता है, वहाँ पर कच्ची शराब बनने पर अंकुश नहीं लग रहा है। वहाँ पे काफ़ी मात्रा में कच्ची शराब बनता है और आप देख सकते हैं कि किस तरह से पुलिस कच्ची शराब की भट्टियों को, उपकरण को और तहस नहस कर रही है। वहाँ पर लगातार इस तरह की शिकायतें आती है और ये पहली घटना नहीं है, ऐसे कई बार भी हो चुका है कि मनियर थाना क्षेत्र के घाघरा नदी के किनारे वहाँ पर अवैध कच्ची शराब हमेशा से बनता आ रहा है। प्रवेश पांडे, Indiavoice के लिए बलिया से।
ReportersLive में फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए Indiavoice. नमस्कार।